गयज आजकल माइन्ट्राफ्ट की ग्राफिक्स मेंना इतना मजा नहीं आ रहा है देखो यह सुआ डबा वुनाव है काश हमारे माइन्ट्राफ्ट की ग्राफिक्स ने एकदम रियलेस्टिक हो जाए फिर सुचो कितना मज़ा ऐगा मैं ऐसा क्या कर सकता हूं वेट शायद सैसा हो सकता है मैं एक पर यूटूब पर सर्च करता हूँ अरे यहाँ पर तो इशान भाई की वीडियो आ गई अरे हाँ मिटपैट ने में इसके बारे में एक वीडियो अप्रोड की थी हाँ यह रही वो वीडियो इस दिन तक मैं मेरे कंपिटर को रोज आलू खिलाते चला गया बस हमें PC का आलू खिलाना है इतनी सी वात यह तो बहुत इजी है गाईस मुम्मी ने आज ही सारा समान लेकर आए मार्केट से तो इधर है आलू यह लेता हूँ और मम्मी को मालूम पढ़ने से पहले मैं फटाट से निकल लेता हूँ तो इंस्रक्शन के हिसाथ से मुझे यह आलू PC को खिलाना है यह ले आलू खा ले अरे खा गया अभी देखते है कि यह कां करते हैं नहीं ओके अभी तक तो कुछ नहीं हुआ है I think मेरे PC को आलू digest करने के लिए थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है ओके यह कां कर गया लेट्स को हमारे Minecraft की ग्राफिक्स एको कितनी चेंज हो चुकी है बट एक मिनिट यह तो Minecraft के नॉर्मल से शेडर्स है मुझे ना थोड़ा और रियलास्टिक ची है ऐसी ग्राफिक्स के साथ तो मैं बहुत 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 खेल चुका हूँ गाइस मैंने इस PC को एक बर आलू खिला है तो हमारी ग्राफिक बढ़ गई अगर मैं इसको एक और आलू खिला दू तो क्या होगा लेट्स ट्राए बट्बुज़ उसके लिए एक और आलू लेकर आनो होगा चलो गाइस मुझे लगता है रास्ता साफ है अगर बागे जाओ आँ पैस में जैसे तैसे करके यह आलू लेकर आयो मम्मी से बच बच के आलू लेकर आयो और अगर यह आलू नही काम करा ना लेकर आख डेलिट कर देखते है की काम करते है नहीं अधे यह वास कहां से आई वो यह सच्छी में काम कर गया ब्रोई क्या ग्राफिक्स है मैने यह तो एक्स्पेक्टिं किया था हमारा वर्ल इतना रियलस्टिक हो जाएगा ये ग्रास देखो कितना रियल लग रहा है और पानी में ये है? ये कुंसा ब्लोक है वई? इसमें अतनी डिटेलिंग है ना कि मुझे समझ ही नहीं आ रहा है क्ँंसा ब्लोक है इसमें लेवल ओफ डीटेलिंग देख रहा हो? चलो अच्छा है आलू के लाना वर्थिटो रा नहीं तो मेरे ममी से चपल पढ़ने ही वाल दी है साथी साथ वीडो भी ने बनती दुख ही दुख हो जाता ये लीव्स है ना रियल लीव्स से कम ने लग रही मुझे तो एक सेकंड के लग रहा था कि मैं रियल लीव्स को देख रहा हूँ अरे ये आपको विड का टेक्चिर ऐसा नहीं लग रहा है ये जूपीटर है वैसे देखा जाए तो इसका टेक्च्टर बहुत अच्छ है चलो मैं थोड़ा सा वुड टोल लेता हूँ इससे हम लोग इना टूल्स बनेंगे मुझे देखना है कि इसमें टूल्स कैसे दिखेंगे वेट अ मिनिट ये कौन सा ब्लॉक है और क्या ये मैगमा ब्लॉक है ये यहाँ पर कहां से आया उपर गोल्ड है अच्छा ये रूइंड पोटल है मैं वही सोच रहा था कि ओवरोल्ड में नेधर के ब्लॉक्स कैसे आखे ओ ये देखो कितना अच्छा लग रहा है ये सारे ब्लॉक्स इग्दम अलेग लग लग रहे है वैसे ये मॉसी कोबल स्वोन जैसा लग रहा है और ये रेड वाला तो नेधर रैक है चलो मैं फटावट से क्राफ्टिंग ट्योल बना लेता हूँ और ये देखो क्राफ्टिंग ट्योल का टेक्श्चर ओ वाव पिकैक्स का लुक तो देखो अच्छा ये बुड़न हो है इसमें तो सब के लुक चेंज हो चुके और ये पिकैक्स का लुक तो देखो चलो फटावट से स्टोन की भी पिकैक्स बनाते हैं पिकैक्स तो बन गई बट मुझे अभी देखने के स्वाड कैसे दिखेगी ये क्या सकाण है बाया अलूख कम पड़ गया स्वाट पर टेक्श्चर क्यों यह से अब सबस्क्राइब मेरा नासिब नहीं अच्छा कपसे हो गया चलो जो भी है मैं लूटने का काम करता हूं और आप लोग भी अपने काम करदो लाइट थग दूह एक एसमें ब्लॉक्स क और इसका शेप भी एकदम रियल हो जैसे है अरे एक मिनिट रात हो चुकी है मेरा ध्यान इनी था मुझे रात सर्वाइफ कर रहे होगी कैसे भी एन रात के टाइम पर तो देखो यह ओपसीडेन कितना ग्लो कर रहे है शायद से मैं इज़र एक नेधर पोड़िल बना सकता हू मुझे दो तीन उपसीडेन की ज़र रहत है एक उपसीडेन तो मेरे पास है यह में लगा देता हूं अभी मुझे सिर्फ दो यह उपसीडेन चाहिए एक काम करते हैं लोग नेधर बाद में ना लेंगे और यह देखो अरे यह मैगमा ब्लोक है और पता नहीं मुझे इसे क् कॉल की पर आ गया ओके यहां पर लावा है पट अभी लावा का कोई काम ही है बट आप लोगा का मुझे बहुत काम है फूट दो मुझे भूख लग रही है दस मिनट तक जॉम्बी से भागने के बाद और यह कौन सा ब्लॉक है मुझे बहुत कंफ्यूस हो रहा है अच्छा यह तो ग्रेवल है भाई ग्रेवल इतना अच्छा कैसे हो सकता है अभी ना मैं भागूंगा नहीं मैं लोग से फाइट नूँगा आजा स्केलेटन तू भी आख रीपर अरे नहीं नहीं मतों उसके पास जाके फट अभी आजा स्केलेटन हमारे बेश में अभी कोई नहीं अब यू मार के दिखा ना ओ सौधी सौधी हमारे स्केलेटन भाई गुस्सा हो है मर गा में को मार ना था अरे बाई मैं आपर रियलिस्टिक माइनग्राफ्ट के मजे लेने आया था यह लोग है कि मेरा पीछा ही नहीं चोड़ रहे और यह वाटर मेलन क्यों नहीं खा रहा अरे हां यह तो ग्रिस्टली मेलन है इसको हम नहीं खा सकते और इस मुर्गी के फेस को क्या हुआ भई अरे छोड़ो इसे मेरे पास टाइम नहीं है आज दिन होने वाला है या नहीं मैं कब से भाग रहा हू इदर उदर और यह देखो मुझे एक डॉग दिखा यह कितना क् और फाइनली इतने सालों बाद डे हो चुका है अब यह ना मुझे अच्छी सी केव डुणना है बट उससे पहले मुझे डॉग टेम करना है यार अरे एक मिनिट मेरे पास टो बोन नहीं है मैं इनको कैसे टेम करूंगा अरे यहाँ पर कोई स्केलेटन है क्या उसको मारके म कोई नहीं है आपर तो रात में क्यों आते हो तुम लोग सुबहों में आने का ना मैं तो ऐसा बोल रहो कि लोग सच में दिन में आजेंगे चलो कोई बात नहीं कभी और टेम कर लेंगे डॉग को मेरी हैल्थ अभी बहुत हो है मैं काम करता हूँ फरनेस में ना खाना कूक क मेरे पास कितनी बार आता है मुझे इसका टेम करने का मन है बट मैं नहीं कर सकता है मेरे नीचे केव है चलो कम से कम केव तो मिली बट अंदर बहुत दर डार की तो मैं टॉर्चे बना लेता हूँ और मैं थोड़ा बट फुड भी कूक कर लेता हूँ अभी यह कुन सा हो रह कि आयन की स्वाड अना एकदम शाइनी होगी और हां एक चीज मैने तो बोल जाता कि मैं टॉर्चे बनाऊंगा बट मेरे पास कोल ही था अच्छा हो मिल गया गाइस इट्स टाइम तो मेक आवर स्वाड ओ मैना जैसा एक्सपेक किया ता उससे तो बहुत अच्छी है और एक और चीज मैंने हेलमेट को तो नोटी से नहीं किया इसमा हम लोग एकदम वारियर जैसे लग रहे है और यह स्वाड को देखो हमारे स्टीव से भी बड़ी लग रही है यह बन गई हमारी आयन की चेस्प्रेट ओहो एकदम कूल लग रहा हूं है चलो गाइस अभी रात हो च आज करे को इसका के पास जातीत है और उते थे नी मारती ने भट मैं परणिवार मेरे को मारी न तुंहें मैं पावल की तरह केरह 시 Field में घूम घूम टरा और खूम तरा ौर मुझे 근데 outo आफ और एसा भूढ हो चुक है। बहुत बार मतलना बहुत बार और सबसे गलए है छिज मेरे साथ मैं बदेर समय अगया वहा दोन मेंक जो तो इस आप और मैंने उसके बाद गिवप कर दिया बट मुझे आपको और भी बोडशा तरा बताई तो दो बताना है यह तो गाइस ऐसा दिखते है डामन का इसमें वोर्यर दिख रहे है और इसके स्वार्ट को कितनी अच्छी है और बहुत बुपी लग रही है और मुझे डायमड ब्लोक इतना अच्छा ने लगा हाँ उसका टेक्श्चर अच्छा है बड़ इसमें अश्ती शायन नहीं अभी मैंने पोटल बना दिया अभी मैं इसको लाइट अप करूंगा ओ यह बहुत अच्छा है अरे ग्रास ब्लोक बीच में आ रहे हैं व्यू खराब कर रहे हैं अभी अच्छा लग रहे हैं चलो हम लोग नेधर भी देखी लेते हैं ओके नेधर में आइड़ फिजिक्स के बारे में वीडियो बनाओ तो मुझे कमेंट में बता देना और अगर आप चैनल पर न्यूँ हो तो सब्सक्राब कर देना मिलते अगली वीडियो में तक टक ले बाई बाई